हिलसा थाना परिसर में छठ पर्व, रामनवमी एवं रमजान को लेकर शांति समिति की हुई बैठक। दरअसल हम आपको बता दें कि शुक्रवार को हिलसा थाना परिसर में छठ पर्व, रामनवमी एवं रमजान को लेकर शांति समिति की बैठक किया गया। इस दौरान दोनों समुदाय के लोगों ने हिस्सा लिया। बैठक के दौरान हिलसा के अनुमंडल पदाधिकारी सुधीर कुमार, हिलसा के अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी कृष्ण प्रसाद ने बैठक को संबोधित करते हुए कहा कि दोनों समुदाय का पर्व वैसे में मिलजुल कर आपसी सहयोग के साथ में यह पर्व मनाने का काम करे। हालांकि बैठक के दौरान आगामी 30 मार्च को निकलने वाला शोभा यात्रा पर भी चर्चा किया गया, उसमें रूपरेखा एवं निर्धारण समय की चर्चा किया गया। इस दौरान हिलसा के BDO Priya Kumari, Sonu CCO समेत कई लोगों ने कहा कि दोनों समुदाय का पर्व है, वैसे में आप बेहतर ढंग से भव्य शोभा यात्रा बनाएं, किसी तरह की कोई परेशानी नहीं होना चाहिए। वैसे में हिलसा थाना की पुलिस ने कहा कि अगर कोई हंगामा करता है या किसी प्रकार की कोई शोर शराबा करता है, सोशल मीडिया पर गलत तरह के अफवाहें फैलाता है, वैसे पर पैनी नजर रहेगा। हालांकि इस दौरान हिलसा नगर परिषद के कार्यपालक पदाधिकारी रविशंकर कुमार, हिलसा नगर परिषद के मुख्य पार्षद धनंजय कुमार ने आगामी छठ पर्व को लेकर कहा कि हिलसा शहर के सूर्य मंदिर तालाब पर सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में छठ पूजा मनाया जाएगा। आवासीय में श्रद्धालु लोग आए, उसके लिए समुचित व्यवस्था की जाएगी, किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रहेगी। जहां होगा हर संभव मदद करने का प्रयास किया जाएगा। खोया पाया केंद्र से लेकर मॉनिटरिंग किया जाएगा, जहां एलसीडी भी लगाया जाएगा, लाइट बैटरी एवं महिलाओं के लिए कपड़ा बदलने के लिए चेंजिंग रूम की व्यवस्था किया जाएगा। अन्य सारी सुख सुविधाएं की जाएगी। शांतिपूर्ण तरीके से छठ पर्व मनाने के लिए भी अपील की गई है। हालांकि इस दौरान हिलसा नगर परिषद के राजद के नगर अध्यक्ष मोहम्मद परवेज, राजद के प्रखंड अध्यक्ष नवल यादव, कांग्रेस राम नरेश अकेला, इसके अलावा वार्ड पार्षद संतोष कुमार एवं कई जनप्रतिनिधि एवं सामाजिक कार्यकर्ता भी इस बैठक में उपस्थित हुए।